और वीडियो चालू हो गया है Bulking के ऊपर। तो आज का जो टॉपिक है भाई कि Bulking के दौरान, मतलब गेनिंग के दौरान, क्योंकि जैसे आप लोगों को सबको मालूम है कि भाई अब जो सीजन चालू हो गया है वो Bulking वाला हो गया है और ये सीरीज भी इसी तरीके की है। लास्ट दो आ, मैंने Bulking पे ही बनाया है वीडियो, तो आप आप जाके देख लेना। आज के जो टॉपिक है भाई, Bulking में abs workout करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इस पे आज वीडियो रहेगा। क्योंकि बहुत लोग वैसे तो डेली एब्स के बारे में पूछते हैं, शायद मैंने शायद नहीं मतलब मैंने उसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया है, उस पर काफ़ी आप लोगों का अच्छा सपोर्ट मिला है मुझको, तो मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो पे भी उसी तरीके का कुछ सपोर्ट मिले मुझे। तो अभी बात करने वाले हैं कि Bulking पे एब्स करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं कि सर अब गेनिंग कर रहे हैं, गेनिंग के टाइम क्या हम एब्स लगाए लगाए कि नहीं लगाए। और बहुत से लोग बोलते हैं अरे एब्स लगा के कोई फायदा भी नहीं है क्योंकि Bulking के टाइम पेट तो निकलता ही निकलता है। चलो ये मानते हैं हम कि Bulking के दौरान पेट निकलता ही निकलता है, लेकिन आप मुझको एक बात बताओ कि आप किस तरीके का workout करोगे, हैवी वर्कआउट करोगे या लाइट वेट workout करोगे? हैवी वर्कआउट जब करोगे जब आपको गेनिंग करनी रहती है तो आप हैवी लिफ्ट करोगे। आजकल तो क्या करते हैं बंदे, कटिंग के दौरान भी हैवी लिफ्ट करते हैं, वो सही भी है। लेकिन अब एब्स उसके अंदर क्या इन्वॉल्वमेंट है मैं आपको बताता हूं। देखो क्या होता है कि एब्स आप भले आप एब्स नहीं निकले आपके Bulking के दौरान, थोड़ा पेट निकलेगा क्योंकि Bulking के दौरान एब्स पेट निकलता ही निकलता है, लेकिन उसको प्रॉपर उसी तरीके से ट्रेन करना पड़ता है जैसे हम बाकी मसल ग्रुप को भी ट्रेन करते हैं। उससे क्या होता है हमको बेनिफिट, आपको पहले बात बता दूं, अगर एब्स आपके निकले चाहे नहीं निकले, लेकिन आपका कोर जो पूरा जो कोर का एरिया है वो बहुत अच्छी तरीके से स्ट्रांग बनेगा। और जब स्ट्रांग बनेगा तो आपको क्या होगा, आप अच्छे हैवी लिफ्ट कर पाओगे, क्योंकि आपको मालूम है कि जब तक आपका कोर ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं रहेगा ना आप पुलअप्स लगा पाओगे ना पुशअप लगा पाओगे, बाकी कोई भी स्क्वाट्स भी नहीं लगा पाओगे अच्छी तरीके से। इसीलिए हमको एब्स रूटीन को फॉलो करना पड़ता है जैसे हम नॉर्मल डेज में फॉलो करते हैं, चाहे Bulking हो चाहे कटिंग हो, कैसे भी टाइम हो, हमको वो करना ही करना है। एब्स को ट्रेन डेली नहीं करना है, इस पे वीडियो बनाया है वो जाके देख लेना। अल्टरनेट डेज हम कर सकते हैं एब्स को ट्रेन, जैसे एब्स एक दिन लगा लिया, दूसरे दिन साइड लगा लिया, इस तरीके के हम वर्कआउट को फॉलो कर सकते हैं। पहले के टाइम भाई अलग बात हुआ करती थी कि एब्स ज़्यादा ट्रेंड में नहीं थे, ट्रेंड में नहीं थे तो, और साथ में लोग मना भी करते थे कि एब्स इतना लगाओ मत, लेकिन आजकल का टाइम थोड़ा अलग टाइप का है।
सिक्स पैक का ज़माना ज़रूर है, लेकिन कोर को ट्रेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया कि किस चीज़ में आपको सपोर्ट करते हैं। स्क्वाट हो गया, पुशअप हो गया, आपका बेंच प्रेस हो गई, शोल्डर प्रेस हो गई, इन सब चीज़ों में जब तक आपका कोर स्ट्रांग नहीं होगा तब तक अच्छी तरीके से आप लिफ्ट नहीं कर पाओगे। तो आपको मैंने बता दिया कि Bulking के दौरान भी आप abs workout hundred one percent करना ही करना है आपको, जैसे नॉर्मल आप ट्रेन करते हो। तो देखो क्या होता है कि डाइट में ही तो चेंज होता है यार, बस। बाकी अपने डाइट, अगर आप Bulking कर रहे हो तो हैवी कैलोरी लोगे, है ना, गेनिंग करोगे तो हैवी कैलोरी लोगे, लेकिन जब आप कटिंग करते हो तो कम कैलोरी लेते हैं। बाकी कैलोरी का ही फर्क पड़ता है, बाकी क्या वर्कआउट क्या, बाकी तो वर्कआउट वही रहता है। और मैंने जैसे आपको बताया कि Bulking के दौरान तो आप हैवी लिफ्ट करते हो, आजकल के लोग बंदे जो है कटिंग के दौरान भी हैवी वेट करते उठाते हो, वो काफ़ी अच्छी तरीके अच्छा है, है ना। तो आप लोगों को पूरी तरीके से पता चल गया कि भाई Bulking के दौरान आप एब्स को ट्रेन करना ही करना है, गलती बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर एक बार आपसे अगर छूट जाती है तो फिर बाकी वो मसल से भी दूर हो जाती है। जैसे हम लोगों का चेस्ट हो गया, बैक हो गया, तो ये बराबर तरीके से सब चीज़ें दिखनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक चीज़ ज़्यादा दिख रही है, एक चीज़ कम दिख रही है। लोअर बॉडी भी आपको अच्छी तरीके से ट्रेन करना है, वैसे ही एब्स को भी आप अच्छी तरीके से ट्रेन करना है। तो ये एक और वीडियो Bulking के दौरान आप लोगों को क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए। आने वाले दो तीन चार वीडियो जो रहेंगे वो कंटिन्यू इसी इसी तरीके के वर्क Bulking के पे ही रहेंगे, क्योंकि अभी ठंड का मौसम है और भाई सब लोग को Bulking करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और बाकी और Bulking से आपको कुछ और आपको पूछना है तो वो भी मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ, तो है ना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय लोग।